Hello guys, it's me Sourav Manna, welcome back to my channel. जैसे कि मैंने कुछ दिन पहले अपने चैनल में वीडियो डाला था कि टाटा स्टील द्वारा एक अप्रेंटिस रिक्रूटमेंट जारी होने वाला बहुत ही जल्द फॉर झारखंड एंड उड़ीसा वालों के लिए। तो फाइनली ये बात जो था ये कंफर्म हो ही गया और ये फाइनली टाटा स्टील का जो मेन वेबसाइट है ये नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। जो स्टूडेंट्स आप लोग आप लोग जो डाउट आप लोगों के मन में जो डाउट था कि ये जो न्यूज़ जो आया था वो सही था कि फेक था, अब ये जो न्यूज़ था आया है ये सब मतलब आ, सब कुछ सही है। जो भी मैंने आपके साथ शेयर किया था इन्फॉर्मेशन सब कुछ सही था और फाइनली ये नोटिफिकेशन भी आ चुका है। तो आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कौन कौन ये फॉर्म अप्लाई कर सकता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या है और इस फॉर्म फिलअप के फॉर्म फिलअप से रिलेटेड वीडियोस मैं ज़रूर लाऊंगा। एग्ज़ाम में क्या क्या क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, सिलेबस क्या रहेगा, सब कुछ वीडियोस के साथ शेयर करते रहूँगा। बस आपसे रिक्वेस्ट है चैनल के साथ ज़रूर जुड़ जाइए और इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram चैनल का लिंक भी दिया हुआ है, उसमें भी जुड़ जाइए, क्योंकि Telegram में पीडीएफ्स वगैरह शेयर कर सकूँ ताकि आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल जाए। कुछ भी इम्पोर्टेंट अगर लगे आपको मैं Telegram के माध्यम से शेयर ज़रूर करता रहूँगा। कुछ भी अपडेट्स हो मैं आपको Telegram के माध्यम से और अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से शेयर करता रहूँगा। बस आप लोग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साइड में जो बेल आइकन उसको ज़रूर दबा दीजिएगा और Telegram चैनल में जुड़ जाइएगा, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ ये किन के किन के लिए जारी किया गया है। ये झारखंड स्टेट के लिए एंड उड़ीसा स्टेट के लिए ये जारी किया गया है। Employ ward, non employ ward, अगर कोई भी रजिस्टर्ड रिलेशन से जो लोग बिलोंग करते हैं, मतलब किसी के पेरेंट्स <clears throat> वहाँ काम करते हो या तो कोई भी रिलेशन वहाँ काम करते हो टाटा स्टील में, उनके बच्चे यहाँ पे अप्लाई कर सकता है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में सब कुछ डिटेल के साथ बताने वाला हूँ, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सब कुछ बताने वाला हूँ और नेक्स्ट वीडियो में फॉर्म फिलअप से रिलेटेड वीडियोस लाऊंगा। उसके बाद और भी जो एग्जाम से रिलेटेड नोटिफिकेशन हो सब कुछ अपडेट करता रहूँगा, बस आपको जुड़े रहना होगा, ठीक है। सबसे पहले क्लियर करता हूँ पहला पहला वीडियो पहला वीडियो पीडीएफ के साथ यह है कि आपका आ, आपका हुआ उड़ीसा के लिए, ठीक है। और जो भी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा बाकी सब के लिए सेम रहेगा। जैसे अभी मैं उड़ीसा वाला का इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ ना, तो सब कुछ इन्फॉर्मेशन सेम रहेगा फॉर झारखंड स्टेट के लिए भी, ठीक है। इसमें कोई भी अलग नहीं रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहले पीडीएफ में मैंने ओपन किया है उड़ीसा वालों के लिए। तो सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्राइटेरिया के बारे में क्लियर कर दूँ। एलिजिबिलिटी जो है आपका मिनिमम एग्रीगेट मार्क्स ऑफ 70% होना ज़रूरी है। जो जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनका मिनिमम से मिनिमम 70% होना ज़रूरी है and S C S T candidate वालों के लिए 60% होना ज़रूरी है and must have English, science and mathematics in matriculation, okay. और अगर आप C B S E candidate से बिलोंग करते हो तो आपको परसेंटेज में कन्वर्ट कर लेना होगा। अगर आपका सी जी पी ए में मतलब पॉइंट में अगर आपका आया है मार्क्स, तो उसको आपको परसेंटेज में कन्वर्ट कर लेना होगा। ओके, बात करते हैं एज क्राइटेरिया को लेके। फर्स्ट जुलाई 2003 से लेके फर्स्ट जन 2007 जो जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, वो इस दोनों डेट के बीच में जो भी एज आया आपका वो होना ज़रूरी है। ओके, अगर आप सोचो कि फर्स्ट जुलाई 2003 से पीछे, मतलब फर्स्ट जून फर्स्ट अप्रैल 2003 ऐसे नहीं होना चाहिए। फर्स्ट जुलाई 2003 बोला है तो फर्स्ट जुलाई 2003 से लेके फर्स्ट जैन 2007 तक होना ज़रूरी है। ओके, और एस टी एस सी वालों के लिए फर्स्ट जुलाई 2002 से लेके फर्स्ट जैन 2007 तक होना एकदम ज़रूरी है। ओके, एज होना ज़रूरी है, तब जाके आप इसमें अप्लाई कर पाओगे। ओके, फिजिकल फिटनेस की बात की जाए, यहाँ पे फिजिकल फिटनेस भी बता दिया गया हाइट 152 सेंटीमीटर होना ज़रूरी है एंड फॉर गर्ल्स के लिए 142। Okay, expansion of chest 5 centimetre, eyesight six by six in both eyes with glass, colour vision normal, weight 45 K G and girls के लिए 40 के जी, सब कुछ मैंने इसमें बता दिया है। और डोमिसाइल की बात करें, स्टेट ऑफ ओडिशा, इसमें ओडिशा वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं, झारखंड वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सबका, सबके लिए ये जो क्वालिफिकेशंस वगैरह है, एलिजिबिलिटी है, ये सब सेम है। ओके, और इसके बाद क्या होगा, इसमें आपका एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवाया जाएगा। अगर आपका एग्ज़ाम्स क्लियर हो जाए तो आपका इंटरव्यू राउंड होगा, फिर आपका मेडिकल राउंड होगा। अगर उसमें भी अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपको दो साल के लिए ट्रेनिंग में रखा जाएगा, जिसमें से आपको मंथली स्टाइपेंड मिलता रहेगा। और अगर आपका ट्रेनिंग ख़त्म हो जाता है तो आपको ए I T T द्वारा सर्टिफिकेट दिया जाएगा, मतलब ऑल इंडिया trade apprentice के लेकर, ठीक है। तो और उसके बाद अगर टाटा स्टील के द्वारा अगर अगर मैन पावर की ज़रूरत हो तो आपको जॉब में रख भी सकता है कोई भी टाटा स्टील का कोई भी लोकेशन में, ठीक है। अब ज़रूरी नहीं है तो आप उड़ीसा से बिलोंग करें तो आपको उड़ीसा में ही रखेगा, ऐसा नहीं है, उड़ीसा हो या तो झारखंड हो, कहीं भी आपको रख सकता है। ओके, बात करते हैं फॉर्म फिलअप को लेके। फॉर्म फिलअप जो है आपका सेकेंड दिसंबर से स्टार्ट हो चुका है, लास्ट डेट बारह दिसंबर है, ठीक है। इसके बाद ट्वेंटी एट दिसंबर को एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा और सेकेंड एंड थर्ड जनवरी को एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा, वो भी सेंटर में, ठीक है। पहले क्या हुआ था, पहले <clears throat> ऑनलाइन एग्ज़ाम्स करवाया गया था घर बैठे, ठीक है, जिसमें बहुत ऐसे स्टूडेंट्स जो लोग चीटिंग करके, ये करके, वो करके अपना एग्ज़ाम्स क्लियर कर लिया था। बट इस बार अब ऐसा कुछ नहीं होगा, अब इस बार एग्ज़ाम जो वो सेंटर में करवाया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगा फॉर्म फिलअप को लेकर कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना होगा, ठीक है। फॉर्म फिलअप की बात की जाए फाइव हंड्रेड रुपीज़ लगेगा, ठीक है। सेम है आपका झारखंड वालों के लिए भी, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सब कुछ सेम रहेगा झारखंड वालों के लिए भी, ठीक है, इस कोई अलग नहीं है, ठीक है। उड़ीसा एंड झारखंड वाले स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सब कुछ सेम रहेगा। अब बात करते हैं जो एम्प्लॉय वार्ड या तो रजिस्टर्ड रिलेशन से जो लोग बिलोंग करते हैं उनका यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ एक बार। ओके, तो एक मिनट में आपको पीडीएफ ओपन करके मैं आपको दिखा देता हूँ रजिस्टर्ड रिलेशन वालों के लिए क्या क्या चीज़ इसमें मेंशन किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, employ ward, son, daughter, son in law, spouse of current, या तो किसी के आ, ex employee of Tata Steel है तो वो लोग ये फॉर्म फिलअप कर सकता है, ठीक है। और जो रजिस्टर्ड रिलेशन वेर एवर एप्लीकेबल, तो इसमें भी अप्लाई, इसमें आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। एलिजिबिलिटी के बारे में बात की जाए, candidate must have passed matriculation. इसमें ऐसा बोला नहीं कि कितना परसेंटेज चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है, अगर कम से कम मिनिमम पास होना ज़रूरी है इसमें, ठीक है। एज क्राइटेरिया भी यहाँ पे आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा, ओके। और जो <clears throat> रजिस्टर्ड रिलेशन से जो लोग बिलोंग करते हैं उनका भी एज क्राइटेरिया दिया हुआ है, मिनिमम फिजिकल स्टैंडर्ड्स भी सब कुछ मेंशन किया हुआ है। उसके बाद stipend, training and employment details सब कुछ मेंशन मैंने आपको बता दिया, ठीक है। सबके लिए सेम है, ठीक है, सबके लिए सेम है। फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो जाएगा, फॉर्म फिलअप के रिगार्डिंग अपडेट लाऊंगा बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। और भी मैं वीडियोस लाते रहूँगा सिलेबस के लेकर रिगार्डिंग क्वेश्चंस कैसे पूछ सकता है, है ना, सब कुछ अपडेट मैं देते रहूँगा। बस आपसे रिक्वेस्ट है, आप चैनल के साथ जुड़े रहिए, बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए और Telegram चैनल के साथ जुड़ जाइए, ओके। सो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो को अच्छा लगे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.